नमस्कार, स्वागत है आपका। आशा करते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे और कोरोना से बचने के लिए सभी ज़रूरी उपाय अपना रहे होंगे। आज इस वीडियो में हम कोरोना की टेस्टिंग को लेकर कुछ खास बातें करने वाले हैं। जैसे कि कोरोना टेस्ट कराने के बाद आजकल जो टेस्ट हो रहा है RTPCR, उसमें जो जो टेक्निकल चीज़ें लिखी होती हैं उनका मतलब क्या होता है, कौन सी रेंज में हम नॉर्मल हैं, कौन सी रेंज में एबनॉर्मल हैं, कौन सी रेंज में हमें लगेगा हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत है या अब हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत है, वो सारी चीज़ें क्या होती हैं। साथ ही पहले जो रैपिड एंटीजन या रैपिड एंटीबॉडी टेस्ट होता था उसका क्या मतलब है, ऑक्सीमीटर में जो आंकड़े होते हैं उनका क्या मतलब है, ऑक्सीमीटर कैसे काम करता है, कौन सा उसका कंसेप्ट है, ये सारी चीज़ें हम समझने की कोशिश करेंगे। पहले ये चीज़ें इतनी इंपॉर्टेंट नहीं थी, लेकिन अब ये एक तरह से जनरल साइंस का पार्ट हो चुकी हैं। जो लोग यूपीएससी या आरपीएससी के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अब ये जनरल नॉलेज का पार्ट हो चुकी है। पहले इनको हम केवल मेडिकल फील्ड का समझ के छोड़ सकते थे, लेकिन अब ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ct value, RTPCR आजकल बहुत चर्चा में है, तो उम्मीद है इसमें से कोई क्वेश्चन भी पूछा जा सके। तो इन्हीं चीज़ों को हम जनरली समझने की कोशिश करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले RTPCR, CT value, rapid antigen test और ऑक्सीमीटर, ये सब क्या होते हैं और कैसे काम करते हैं। मेडिकल रिपोर्ट के लिए हम क्या करते हैं, जब भी किसी लैब से हम चेक करा के आते हैं, रिपोर्ट लेने के बाद हमें उसमें से कुछ भी नहीं समझ में आता है कि ये एक्चुअल में है क्या। जो भी आंकड़े आए हैं रिपोर्ट में लिखा होता है, मान लो ct value 30 या 25, तो अब हमें नहीं पता इसका क्या मतलब है। तो भले ही हम अपने फील्ड में कितने भी पढ़े लिखे हों, इस टाइम हमें ऐसा लगता है कि हम बिल्कुल अनपढ़ हैं और हमें एक डॉक्टर की ज़रूरत है, वही बताएगा कि अब इन दोनों का क्या मतलब है क्या नहीं। हम इस वीडियो में कोशिश करेंगे कि ऐसी जनरल सी चीज़ें हम खुद समझ सकें, इनका मतलब क्या है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये समझना होगा कि कोई भी बीमारी जब हम चेक करते हैं, चेक करने का बेस क्या होता है, तरीके क्या होते हैं। कोई भी चेक करेंगे तो उसके दो तरीके होते हैं। पहले होता है स्क्रीनिंग टेस्ट और फिर होता है कंफर्मेशन, कंफर्मेटरी टेस्ट। पहले स्क्रीनिंग टेस्ट मतलब पहले हम एक लमसम आइडिया लगाते हैं, एक अनुमान लगाते हैं कि हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। अगर स्क्रीनिंग टेस्ट नेगेटिव है तो काफ़ी चांसेज हैं कंफर्मेशन टेस्ट ना लगाया जाए, लेकिन स्क्रीनिंग टेस्ट में पॉजिटिव आ गया तब हम कंफर्मेटरी टेस्ट लगाते हैं। इससे भी पहले एक चीज़ और है जो हमें इशारा करती है कि हमें बीमारी हो सकती है, कोई भी बीमारी के संदर्भ में बात करें, और वो होती है सबसे पहले सिम्टम्स।
सबसे पहले फिजिकल सिम्टम्स हमको देखने लगते हैं किसी भी बीमारी के। अब कोरोना के सेंस में बात करें तो बुखार आना, खांसी, छींक, ये सब इस तरह के कुछ सिम्टम्स हमको देखेंगे तभी हम डॉक्टर के पास जाएंगे। डॉक्टर के पास जाने के बाद डॉक्टर भी यही करेगा, डायग्नोसिस। डायग्नोसिस का मतलब होता है पहचानना कि आपको हुआ क्या है। तो डॉक्टर भी यही प्रोसेस अपनाएगा। सबसे पहले आपके सिम्टम्स पूछेगा, आपको कैसा फील हो रहा है, क्या लग रहा है, बुखार कब से है, कब से नहीं है, खांसी कैसी है, सूखी खांसी है या कफ आ रहा है खांसी के साथ, इस तरह की चीज़ें आपसे पूछेगा। तो ये किसी भी बीमारी को डायग्नोस करने का फर्स्ट पार्ट होता है सिम्टम्स। सिम्टम्स देखने के बाद फिर वो आगे करेंगे स्क्रीनिंग टेस्ट, वो सेकंड पार्ट होता है। स्क्रीनिंग टेस्ट ये एक छटनी की तरह है और फिर कंफर्मेशन है ही। इनमें से जो ऑक्सीमीटर है ये ये स्क्रीनिंग टेस्ट का ही पार्ट है। जब आप जाएंगे कभी भी या आजकल किसी कोई भी बीमारी हो तो जाते ही सबसे पहले ऑक्सीमीटर लगा के ही चेक किया जाएगा। क्यों? अब कोविड इतना फैल चुका है, महामारी बन चुका है, तो कोई नॉर्मल किसी भी बीमारी के इलाज के लिए जाए तो आजकल सबको पहले ऑक्सीमीटर लगाया जा रहा है। उंगली में एक ऐसी छोटी सी मशीन लगा के ये चेक किया जाता है कि पल्स रेट क्या है और ऑक्सीजन लेवल क्या है। तो हम यहीं से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले ऑक्सीमीटर समझेंगे वो क्या काम करता है, फिर RTPCR समझेंगे और फिर लास्ट में रैपिड एंटीजन टेस्ट। ऑक्सीमीटर में दो चीज़ें होती हैं, मेनली दो। एक लिखा होता है, अगर आप देखेंगे ऑक्सीमीटर की रीडिंग SpO2, और साथ में इधर लिखा होगा पल्स रेट या PR और नीचे लिखा होगा BM short में। ये कुछ भी हो सकती है। नॉर्मल रेंज होती है 94 95 और पल्स रेट की नॉर्मल रेंज होती है 60 से लेके 90 तक, कभी-कभी 100 तक, सिचुएशन पे डिपेंड करता है। पल्स रेट मतलब ये सीधा सा मतलब है हमारे धड़कन, एक मिनट में कितनी धड़कनें आ रही हैं वो होता है पल्स रेट। तो अगर 60 से 90 पल्स रेट है तो ये एकदम नॉर्मल है, लेकिन पल्स रेट से कुछ खास आइडिया नहीं लगता क्योंकि लगातार ऊपर, पहले तो इसकी रेंज ही इतनी ज़्यादा है, 60 से लेके 100, 40 रेंज में 40 का अंतर है, इसलिए इससे बहुत कुछ आइडिया नहीं लगता। अगर कोई भाग दौड़ करके आया है या थकान में है, अभी अभी सीढ़ियाँ चढ़ के आया है, तो उसकी पल्स रेट नॉर्मली ज़्यादा ही आएगी। कोई बहुत देर से लेटा हुआ है, एकदम चैन में आराम से सो रहा है रिलैक्स होके, तो पल्स रेट कम हो जाती है। तो ये बहुत ज़्यादा कुछ खास आइडिया नहीं लगता, लेकिन ये तब इम्पोर्टेंट होती है जब पेशेंट का कोई पहले से कुछ बीमारी का बैकग्राउंड है, जैसे उसको हाई ब्लड प्रेशर है या हार्ट पेशेंट है, ऐसी चीज़ों में ये ज़्यादा मायने रखती है। दूसरी चीज़ आती है SpO2। SpO2 का मतलब क्या होता है? पहले, पहले तो इस S शब्द का मतलब होता है सैचुरेशन।
सैचुरेशन मतलब संतृप्त जिसे बोलते हैं। पी का मतलब होता है पेरिफेरल, पेरिफेरल मतलब परिधि, और O2 ये ऑक्सीजन को बोलते हैं। सैचुरेशन, पेरिफेरल, कैपिलरीज, ये इसकी पूरी फॉर्म आती है और उसमें ऑक्सीजन का लेवल क्या है। अब इसका मतलब समझते हैं ये होता क्या है। ये तो हमने सबने जान लिया कि ये परसेंटेज में और होता है इतना। अब इसका मतलब समझते हैं ये होता क्या है। SpO2 क्या होता है, हमारे जो ब्लड में ऑक्सीजन होती है, ऑक्सीजन को जो कैरी करता है, जो लेके जाता है इधर से उधर, वो होता है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को अपने साथ इधर से उधर ट्रांसपोर्ट करता है, टिश्यू तक ये पहुंचाता है। हीमोग्लोबिन का एक जो अणु है या एक ये पार्टिकल है, ये अपने साथ चार ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल लेके जाता है। एक आंकड़े के लिए हम मान लेते हैं कि हमारी बॉडी में हीमोग्लोबिन के 100 मॉलिक्यूल हैं, 100 हीमोग्लोबिन है हमारे पास। उन 100 हीमोग्लोबिन में से 95 हीमोग्लोबिन ऐसे हैं जिनके साथ ऑक्सीजन बंधी हुई है, मतलब ऐसी कंडीशन में है, चारों तरफ ऑक्सीजन जुड़ी हुई है, ऐसे हैं 95। और 5 मॉलिक्यूल हीमोग्लोबिन के ऐसे हैं जो एकदम फ्री बैठे हैं, ऐसे ही, उनके चारों तरफ ऑक्सीजन नहीं जुड़ी हुई है। तो इस आदमी का SpO2 होगा 95। कहने का मतलब ये जो सैचुरेशन ऑक्सीजन जो इसकी हुई वो हुई 95%। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे बॉडी में जो हीमोग्लोबिन है, जितना परसेंट हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ है और ऑक्सीजन को कैरी कर रहा है, वो कहता, वो कहलाता है SpO2। इसका मतलब ये हुआ, दूसरी तरह से सोचें तो उल्टा, कि 5% हीमोग्लोबिन ऐसा है जो फ्री है, जो ऑक्सीजन को नहीं ले जा रहा है। तो अब ये बात समझ में आ गई होगी। तो अगर कोई पेशेंट है और उसका हीमोग्लोबिन या SpO2 level मान लीजिए 90 से कम है, लेस देन 90, तो इसका मतलब क्या हुआ, उसकी बॉडी में जो हीमोग्लोबिन है उसके केवल 90 पार्टिकल तो ऐसे हैं जो ऑक्सीजन को अपने साथ लेके जा रहे हैं और 10 ऐसे हैं जो ऑक्सीजन को अपने साथ कैरी नहीं कर रहे हैं। इससे भी ज़्यादा अगर सीवियर कंडीशन होती है तो ये और बढ़ते जाते हैं, मान लो 10 के बाद 15 हो जाए तो सीधी सी बात है, हीमोग्लोबिन का काम है ऑक्सीजन को ले जाना। जितने ज़्यादा हीमोग्लोबिन फ्री बैठे रहेंगे, ऑक्सीजन को नहीं लेके जाएंगे, तो आगे क्या होगा, ऑक्सीजन टिश्यू में नहीं पहुंचेगी। हमारी सारी बॉडी की जितनी भी ये सेल्स हैं छोटी-छोटी, ये मिलके टिश्यू बनाती हैं। तो जब हीमोग्लोबिन यहाँ तक ऑक्सीजन नहीं पहुंचाएगा तो सेल्स की डेथ होने लगेगी, टिश्यू हमारे स्किन के डेथ होने लगेगी उनकी, और स्किन नीली नीली दिखने लग जाएगी। पहले इसको बोलेंगे, जब थोड़ा सा लेवल कम, कम होने लगेगा तो बोलेंगे क्या, हाइपो हाइपोऑक्सेमिया। जब ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल कम होने लगा है तो बोलेंगे हाइपोऑक्सेमिया। और ज़्यादा जब लेवल कम हो जाए और टिश्यू तक भी ऑक्सीजन ना पहुंच पाए तो उसको बोलते हैं hypoxaemia, hypoxia, hypoxaemia and hypoxia. ये कब? जब ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल कम है, मतलब हीमोग्लोबिन के साथ बाइंडिंग कम होने लगी है। और यही जब और सीवियर होता जाए, लगातार घटता जाए और स्किन हमारी नीली पड़ने लग जाए, दिखने लग जाए, तो ये हो जाएगा हाइपोक्सिया, मतलब टिश्यू में ऑक्सीजन की कमी हाइपोक्सिया, और ब्लड में सैचुरेट हीमोग्लोबिन के साथ ऑक्सीजन की कमी हाइपोक्सेमिया। ये दो टर्म में पूछे जा सकते हैं। तो ये आंकड़ा आप शायद आपको समझ में आने लग आ गया होगा कि 90 और 94, 95 क्या होता है। ये परसेंटेज होती है उस हीमोग्लोबिन की जिसके साथ ऑक्सीजन जुड़ी हुई है। ये लिखा होता है ऑक्सीमीटर में सबसे पहला आंकड़ा ये। और दूसरा पल्स रेट, ये सिंपल है ही, एक, एक मिनट में ये एक पर मिनट होता है, एक मिनट में कितनी बार हमारा दिल धड़क रहा है, धड़कन जो है वो हमारी पल्स रेट है। तो पहले ये क्लियर हो गया। ये एक स्क्रीनिंग टेस्ट है, मतलब सबसे पहले डॉक्टर यही चेक करेगा अगर पेशेंट का ये सही है, इसकी नॉर्मल रेंज यही होती है, अगर ये इतना है तो डॉक्टर थोड़ा सा सेटिस्फाई हो जाता है कि इसको एडमिट करने की ज़रूरत तो नहीं है। पहली बात ये क्लियर हो जाती है क्योंकि इसका ऑक्सीजन लेवल एकदम ठीक है। फिर हार्ट बीट देखते हैं, पेशेंट की एज देखते हैं, वो पेशेंट मेल है या फीमेल है, बच्चा है या बुजुर्ग है, ये सब देखते हैं। फिर उसका बीमारी का कोई बैकग्राउंड है या नहीं, ये सब देखने के बाद फिर पल्स रेट पे थोड़ा फोकस किया जाता है कि अगर बीपी पेशेंट है, हार्ट पेशेंट है, तब देखेंगे पल्स रेट बहुत ज़्यादा कम या ज़्यादा हो रही है, या डायबिटीज़ है, तब सब ये चीज़ें देखी जाती हैं। तो पहला पॉइंट क्लियर हुआ, ऑक्सीमीटर का यूज क्या होता है और कंसेप्ट क्या है उसका, जो उसमें लिखा होता है उसका मीनिंग क्या है। अब देखते हैं हम RTPCR में ct value क्या होती है। ct value समझने के लिए पहले RTPCR समझना होगा। ct value आजकल जो सरकार ने डिसाइड की है कोरोना के लिए, वो इसकी रेंज है 35। मतलब अगर रिपोर्ट में ct value 35 से कम है तभी उसको बोलेंगे रिपोर्ट पॉजिटिव है, मतलब इसको कोरोना है। पहले इस एक बार इसकी रेंज लिख देते हैं। 35 से कम है लेकिन 23 से ज़्यादा है, 23 से ज़्यादा है और 35 से कम है, 23 से 35 के बीच में है। इसका मतलब हुआ कि पेशेंट को होम आइसोलेट करके और इसका ट्रीटमेंट किया जा सकता है, घर पे रह के, और नॉर्मल दवाइयाँ दी जा सकती हैं जो दी, दी जानी चाहिए इसके लिए वो सब। लेकिन अगर लेवल इसका आ, ये सॉरी 23 से कम और अगर ये 22 से कम होने लगे, 22 से कम होने लगे और कहाँ तक पहुंच जाए, 16 तक या 15 तक। अब इसका मतलब है इस पेशेंट को हॉस्पिटल में एडमिट करने की ज़रूरत पड़ेगी और डॉक्टर की निगरानी की लगातार ज़रूरत पड़ेगी। 16 से भी और कम आके 15 या 15 से कम होने लग जाए लेकिन 10 या 11 तक रहे, तो इसका मतलब है अब ये कंडीशन सीरियस होने लग गई है। ct value जिसकी 15 या 15 से कम आए तो अब उसको ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ेगी हॉस्पिटल में, उसको ऑक्सीजन दी जाएगी अब। लेकिन अगर ct value और गिर के 10 या 10 से कम होने लग जाए तो ये सबसे ज़्यादा सीरियस कंडीशन है। इसमें ऑक्सीजन, आईसीयू, वेंटिलेटर सब कुछ की ज़रूरत पड़ेगी और लगातार डॉक्टर की निगरानी की, और वो भी एक्सपर्ट की निगरानी की इसे ज़रूरत पड़ने वाली है। ये ct value की रेंज का आंकड़ा है, जो रिपोर्ट आती है उसमें ct value ही लिखी होती है। तो अब कम से कम हम ये चीज़ समझ पाएंगे कि हमारी स्थिति अभी कहाँ है। अगर खैर भगवान ना करे किसी को ये नौबत आए, फिर भी किसी का चेक करा के आते हैं, हम देखते हैं ct value क्या है, और अगर ct value 23 से 35 के बीच में है तो घबराने की दिक्कत नहीं है, आप घर पर ही रह के ठीक हो सकते हैं। 22 से कम है तो आपको लगातार डॉक्टर के संपर्क में रहने की ज़रूरत है, हॉस्पिटल में एडमिट करने की भी ज़रूरत आ सकती है। 15 से कम होने पर आपको ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ेगी और 10 से कम होने पर आईसीयू की ज़रूरत पड़ सकती है, पड़ेगी। तो ये हुई ct value की बात की होती क्या है, अब वो हम समझेंगे। तो पहले समझेंगे RTPCR क्या होता है, उसी के अंदर आती है ct value। पहले तो इस शब्द का मतलब समझते हैं, पहले ct value का भी मतलब एक बार दोनों शब्दों का मतलब इन दोनों का तभी समझेंगे। RT का मतलब, R का मतलब क्या हुआ, रिवर्स, और T का मतलब हुआ ट्रांसक्रिप्शन। PCR का मतलब हुआ पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। ये बायोटेक्नोलॉजी का टॉपिक है और कोरोना से पहले, मतलब एक दो साल पहले, यहाँ से क्वेश्चन तब आता था जब यूपीएससी में बहुत ही टफ लेवल का क्वेश्चन बनाना होता था, तब पीसीआर और RTPCR या जेनेटिक्स के ऐसे डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के वगैरह ऐसे कुछ क्वेश्चन तब पूछे जाते थे। लेकिन अब ये कॉमन टॉपिक हो चुका है, तो चाहे ये शब्द पढ़ने में टेक्निकल लगे या कुछ भी लगे, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अब ये इंपॉर्टेंट हो चुके हैं। तो शब्द का मतलब क्या हुआ, reverse transcription polymerase chain reaction. अब ये क्या होता है, रिवर्स तो सब जानते ही हैं, ट्रांसक्रिप्शन नहीं जानते हैं। रिवर्स तो जनरल शब्द है, मतलब उल्टा। ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, ट्रांसक्रिप्शन होता है जब हम डीएनए से आरएनए बनाए लैब में, डीएनए को आरएनए में कन्वर्ट करना कहलाता है ट्रांसक्रिप्शन, और आरएनए को वापस डीएनए में कन्वर्ट करना ये हो गया रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन।
इसकी हमें ज़रूरत क्यों पड़ती है भाई रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन की? ये इसलिए पड़ती है क्योंकि RTPCR मतलब पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, ये डीएनए पे ही काम करेगी। पीसीआर टेक्नोलॉजी केवल डीएनए पे काम करेगी। डीएनए की फुल फॉर्म आपको पता होगी, फिर भी बता देता हूँ, डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड, और आरएनए मतलब राइबो न्यूक्लिक एसिड। तो पीसीआर टेक्नोलॉजी सिर्फ डीएनए पे काम करती है, जबकि कोरोना का जो वायरस है, ये मान लेते हैं कोरोना वायरस है, ये इसकी बॉडी के स्पाइक प्रोटीन है जो हम ऐसे देखते हैं, ये प्रोटीन्स हैं इसके सरफेस पे लगे हुए। इसके अंदर जो जेनेटिक मटेरियल है ये, ये सिर्फ आरएनए है। ये भी क्वेश्चन जनरल पूछा जा सकता है कि कोरोना वायरस किस टाइप का वायरस है, तो ये आरएनए वायरस है। डीएनए वायरस भी होते हैं, ये आरएनए वायरस है। तो पीसीआर करने के लिए, पीसीआर कंफर्म करने के लिए टेस्ट होता है। स्क्रीनिंग टेस्ट में ऑक्सीमीटर और RAT जो कर सकते हैं। अब कंफर्म जब हम करेंगे तो हमें डीएनए की ज़रूरत पड़ेगी और डीएनए इसके पास है ही नहीं, तो हम क्या करेंगे, तब हम ये टेक्नोलॉजी लेंगे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, मतलब आरएनए से डीएनए बनाना। तो कोरोना का जो ये आरएनए है, ये जेनेटिक मटेरियल जो है, इसको हम लेंगे। जो हम सैंपल लेते हैं, पेशेंट का जो सैंपल लेते हैं, RTPCR में जो सैंपल लेंगे वो नाक से और गले से स्वैब बोलते हैं जिसको, स्वैब सैंपल लेते हैं, उसको लेके एक टेस्ट ट्यूब जैसी एक चीज़ होगी, उसमें जाके उसको रख देंगे और वहाँ से लैब में जाके इसमें कुछ केमिकल्स डाले जाते हैं। ये केमिकल क्या करते हैं कि जो पूरा सैंपल है उसमें से फालतू की जो चीज़ें हैं उनको सेपरेट करते हैं, मतलब जैसे कुछ प्रोटीन्स वगैरह या और भी कोई पार्टिकल जो है सैंपल में और कुछ भी है, उस सबको हटा के ये ट्राई करते हैं आरएनए और उस वायरस को पहले सेपरेट करने की। तो पहले उसको सेपरेट कर लिया जाता है कुछ केमिकल्स डाल के। इसकी भी आगे डिटेल में बहुत सारी चीज़ें हैं, सेंट्रीफ्यूगल टेक्नोलॉजी होती है, पर वो बहुत ज़्यादा टर्मिनोलॉजी में चली जाएगी, टेक्निकल चीज़ में हो जाएगी। सिंपल हम समझते हैं, यहाँ आरएनए को सेपरेट किया गया केमिकल डाल के, और अब उस आरएनए से बना दिया गया डीएनए, इसलिए इसको बोलते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। अब ये डीएनए बन के आ चुका है। इस डीएनए को अब आगे चेक किया जाएगा पॉलीमरेज चेन रिएक्शन में। पॉलीमरेज चेन रिएक्शन में क्या होगा, हर साइकिल में इसके बहुत से आ, मतलब आ, इसका एम्पलीफिकेशन किया जाएगा। एम्पलीफिकेशन क्या होता है, आवर्धन, किसी चीज को लगातार बढ़ाना। पहले साइकिल में आरएनए से डीएनए बना, मान लेते हैं एक डीएनए बना, अब अगला एक साइकिल होगा पीसीआर का, इसका फिर एक से मान लो दो बन गए, दस बन गए, बीस बन गए, हर साइकिल में ये बढ़ते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे। एम्पलीफिकेशन इसका कर, कराते जाना है हमें और लगातार चेक होता रहता है। तो जिस हर एक साइकिल को यही सीटी है, सी का मतलब है साइकिल और टी का मतलब है थ्रेशोल्ड।
थ्रेशोल्ड का हिंदी में मतलब होता है देहली या दहलीज। तो दहलीज क्या होती है? एक, एक लाइन इसके अंदर मतलब घर है और इसके बाहर घर से बाहर, ये दहलीज है। ऐसे ही यहाँ कि इस एक बॉर्डर के अंदर पॉजिटिव और इससे इधर नेगेटिव कोरोना के लिए, वो वाला साइकिल जहाँ से हम डिसाइड करें यहाँ पॉजिटिव है यहाँ नेगेटिव है, तो मतलब जहाँ यहाँ इसके सेंस में हुआ जहाँ वायरस मिलना शुरू हो गया जिस साइकिल में, वो हो गई साइकिल थ्रेशोल्ड। और उससे पहले तक के जितने साइकिल हुए लगातार हम जो है पीसीआर कर रहे हैं, बार बार डीएनए का एम्पलीफिकेशन करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, लेकिन अभी वायरस मिलना उसमें शुरू नहीं हुआ है सैंपल में, तो वो सारे साइकिल काउंट करते जाते हैं लगातार। अब मान लीजिए किसी के पांचवें साइकिल में ही वायरस मिल गया, पाँच पीसीआर लगाए हमने, पाँच साइकिल, और उसी में वायरस मिल गया, तो उसकी ct value हो गई पाँच। और किसी के लगातार लगाते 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 पैंतीस साइकिल हो गए और अभी पैंतीसवें साइकिल में जाके वायरस डिटेक्ट हुआ, तो उसकी ct value हो गई पैंतीस। कहने का मतलब ये हुआ जिसकी ct value कम होती है वो ज़्यादा डेंजर में है, जिसकी ct value ज़्यादा होती है वो कम खतरे में है। क्यों? ct value कम होने का मतलब क्या है कि वायरस जल्दी मिल जाएगा। सैंपल में हम जैसे पीसीआर लगाते जाएंगे वायरस जितनी जल्दी मिल जाएगा, इसका मतलब उसकी बॉडी में वायरल लोड ज़्यादा हो चुका है। अब वायरल लोड क्या होता है वो भी समझेंगे। तो वायरल लोड मतलब वायरस कितना आ चुका है, तो वायरल लोड जितना ज़्यादा होगा ct value उतनी कम होगी, क्योंकि जल्दी मिलने लग जाएगा, कंसंट्रेशन उसकी ज़्यादा है सैंपल में, तो इसलिए जल्दी मिल जाएगा। और जितनी ct value ज़्यादा होती जाएगी तो वायरल लोड मतलब कम है, अभी उसमें इन्फेक्शन कम मात्रा में है, तो वो अभी कम खतरे में है, उसकी ct value ज़्यादा है क्योंकि वायरल लोड कम है। ये ct value का मतलब हुआ और यही पीसीआर का मतलब है। साथ ही इसमें दो चीज़ें ऐसी हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि पीसीआर टेक्नोलॉजी की खोज किसने की थी, वो है कैरी मुलिस, और कब की थी, 1983। इसी चीज़ के लिए इनको नोबेल प्राइज़ भी मिला था, और ये नोबेल प्राइज़ था केमिस्ट्री के फील्ड वाला। कैरी मुलिस याद रखना जरूरी है, ct value इसकी पीसीआर टेक्नोलॉजी की खोज की थी। तो ये समझ में आ गया होगा ct value क्या होता है और पीसीआर क्या होता है। पीसीआर कोरोना वायरस के लिए या कोविड के लिए कंफर्मेशन का टेस्ट है। अब अगर ये पॉजिटिव आ जाता है तो कंफर्म है उसमें है। इससे पहले एक टेस्ट होता था जो मैं ब्लड सैंपल लेके किया जाता था, और ब्लड सैंपल में ये देखा जाता था कि एंटीबॉडी बनी है या नहीं। लेकिन अब उसको कंफर्मेटरी टेस्ट हम नहीं कहते हैं, ये एक इमरजेंसी में ज़रूरी था। जब इंडिया में ये सब नहीं था, इतनी सारी सुविधाएं नहीं थी, अभी अचानक से इतने बड़े लेवल पे ये सब करने के लिए, तब R A T rapid antigen test किया जाता था। उसमें क्या होता था, केवल बॉडी से ब्लड सैंपल लिया जाता था और ब्लड सैंपल में ये देखा जाता था कि इसमें वो एंटीजन है या नहीं जो खास एंटीबॉडी बना रहे हैं, मतलब कोविड वाले एंटीजन है या नहीं। एंटीजन एंटीबॉडी वाले रिएक्शन हम पहले पढ़ चुके हैं वैक्सीन वाले चैप्टर में। तो RAT में यही चेक किया जाएगा, ब्लड सैंपल लेके सीधा सीधा ये देखा जाएगा एंटीबॉडीज बनी है या नहीं बनी है। अगर एंटीबॉडी बन गई है तो यहाँ संभावना थी एक, यहाँ पॉसिबिलिटी कहते थे उसको, इसलिए कंफर्मेशन नहीं है कि एंटीबॉडी जो बनी है वो कोविड के अगेंस्ट ही, मतलब कोरोना के अगेंस्ट ही बनी है या नॉर्मल फीवर या सर्दी जुकाम के अगेंस्ट बनी है, तो कंफर्म नहीं हो पाता था। लेकिन ये पता चल जाता था कि बॉडी में इन्फेक्शन है, और चूंकि चारों तरफ एक ही महामारी फैली हुई है इसलिए संभावना ज़्यादा होती थी कि कोरोना ही है। तो ये इमरजेंसी में शुरू किया गया था कि ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि ये फास्ट होता है बहुत, ये कुछ ही मिनट्स में, मतलब 5 से 15-20 मिनट में ये पता चल जाता है, ये टेस्ट पूरा हो जाता है, पता चल जाएगा कि एंटीबॉडी बनी है या नहीं बनी है। स्क्रीनिंग टेस्ट था ये। ct value वाला टेस्ट, इसमें कुछ दिन लग सकते हैं, अब जल्दी होने लग गया, कुछ घंटों में हो जाता है, शुरू में 2-3 दिन भी लग जाते थे। तो ये जनरल सी बात हुई कोरोना की टेस्टिंग को लेके, जिसमें हमने समझा ऑक्सीमीटर क्या होता है और बाकी के चार, तीनों चारों टेस्ट क्या होते हैं, उनका मीनिंग क्या है। इसी तरह के कुछ और वीडियोस देखेंगे अब आगे किसी टॉपिक को लेके।